हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ एक बहुत ही सुंदर फ्रॉक का डिज़ाइन शेयर करने जा रही हूँ। तो ये बिल्कुल नया डिज़ाइन है, आपने शायद पहले नहीं देखा होगा, तो आप वीडियो को बड़ा ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे कपड़े को मैंने फोल्ड कर लिया है एक बार और दूसरी बार फिर हमने छोटी साइड को फोल्ड कर लिया। तो ये फोर लेयर में कपड़ा हमारा हो जाएगा। तो दो पल्ले हमने इकट्ठे कट करने हैं। यहाँ पे कपड़ा आपको कितना लगेगा वो मैं आपको बता देती हूँ। जितनी भी आपकी फ्रॉक की लंबाई है उससे दो या तीन इंच कम रखिएगा। जैसे अगर आप तीस इंच फ्रॉक की लंबाई रख रहे हो तो यहाँ पे आपने ट्वेंटी सेवन इंच कपड़े की एक साइड की लंबाई लेनी है, तो डबल में कर लीजिएगा तो उतना कपड़ा आपको यहाँ पे लगेगा। तो अब आपने यहाँ पे ऊपर की तरफ एक निशान लगाना है। ये निशान हम डेढ़ इंच का लगा रहे हैं, तो ये हमारा फोल्ड होगा, यहाँ पे हमारी इलास्टिक डलेगी। तो आपने ये निशान हमारा डेढ़ इंच का लग जाएगा। इसको हमने अंदर की तरफ फोल्ड करना होता है। डेढ़ से दो इंच का भी लगा लेंगे तो भी चलेगा। तो पूरे में ये हमने लाइन सीधी बना लेनी है।
अभी हम बच्चे का बना रहे हैं, ये हमारे पास तीन से साढ़े तीन साल के बच्चे का बनेगा। यहाँ पे हमने आर्म होल लेना है पाँच इंच। यहाँ से नीचे की तरफ पाँच इंच हम एक निशान लगा लेंगे। अगर किसी बड़े बच्चे का बना रहे हो तो छः ले लीजिए। यहाँ पे हमने पाँच इंच आर्म होल ले लेना है। ये हमारा आर्म होल है। अभी आप सोचो कि नीचे की तरफ आर्म होल कैसे, तो ये आप देखते रहिए, कटिंग को समझिए। ये आर्म होल हो गया। अब हमारी छाती का नाप आता है। आपकी छाती कितनी है, साइज कितना है, पहले वो देख लेते हैं। मेरे पास जो छाती का नाप अट्ठाईस इंच है, अट्ठाईस इंच में हम चार इंच लूजिंग का डाल लेंगे तो ये बत्तीस हो जाएगा। बत्तीस इंच के को हमने चार से डिवाइड कर लेना है तो ये आठ आ जाएगा। तो यहाँ पे छाती का नाप लगाते हैं आठ इंच। तो ये हमारा छाती का नाप लग गया, ठीक है। यहाँ पे एक इंच हम मार्जिन का लेते हैं। ये एक इंच हमने यहाँ पे सिलाई के लिए लेना है और इसके आगे बाजू लगेगी, इसके आगे लगेगी बाजू। तो बाजू मैं यहाँ पे लगा रही हूँ आठ इंच, सात से आठ इंच आप लगा सकते हैं क्योंकि यहाँ पे सिलाई भी आएगी। तो ये निशान देख लीजिए कितने का बन गया, ये हमारा साढ़े सोलह इंच के करीब, ये सत्रह इंच का बन गया। तो यहाँ पे भी सत्रह इंच का एक निशान ऊपर की तरफ लगा लेते हैं। लीजिए इस निशान को इसके साथ मिला देते हैं, ठीक है। ये लाइन हमारी इस तरह सीधी हो गई है। ये हमारे छाती का निशान, ये मार्जिन का, उसके आगे बाजू लगेगी। अब इसमें नीचे की तरफ घेरा लगेगा। घेरा आपने कितना लगाना है, घेरा हम यहाँ पे फ्रॉक का तेरह इंच लगा रहे हैं, छब्बीस इंच सफिशिएंट रहेगा। अगर आप खुले और भी घेरा बढ़ाना चाहते हो तो आप बढ़ा सकते हो यहाँ से, क्योंकि हमारे पास कपड़ा काफी रहता है। और अब क्या करेंगे, अब इस निशान को इस निशान से मिला देंगे। ये जो हमारा मार्जिन वाला निशान है, इस निशान से हमने इसको मिला देना है। ये लीजिए, ये मिल गया है। अभी यहाँ पे एक निशान और लगेगा, यहाँ पे एक इंच का निशान लगाते हैं। यहाँ पे इसको हल्का सा कर्व देते हैं क्योंकि ये शेप नीचे की तरफ ना गिरे फ्रॉक की, ये इस तरह आ जाए। तो इसकी कर लेते हैं कटिंग पहले।
तो यहाँ से शुरू कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह हमने इसको शेप दिया। इसे हम इस तरह कट करेंगे। जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है ये भी निकाल लेते हैं। लीजिए, ये हमारी फ्रॉक की ऑलमोस्ट कटिंग हो गई, ठीक है। तो यहाँ पे सारी कटिंग हो चुकी है। अब हम इसकी सिलाई करेंगे। stitching करना भी बहुत आसान है इसका, मैं आपको बता दूंगी। ये हमारा इस तरह का पैटर्न आ गया है, ठीक है। ये हमारा इस तरह का पैटर्न आ गया है। अब हम इसको सिल लेंगे और नीचे से इसको पहले कट कर लेते हैं, ठीक है। ये सारा सिलाई में सेटिंग करते हैं। बाकी
जब हम सिलाई करने लगे हैं तो सबसे पहले हमने जो बाजू का साइड वाला हिस्सा है, जो हमने बाजू का निशान लगाया था, उसमें जो इस साइड है ये खुला है, तो इसको हमने बंद कर लेना है। दोनों साइड से हम बंद कर लेंगे। तो आप ये सोचोगे ज़रूर कि ये बंद क्यों किया है, तो बाजू का आगे का पहुंचा कैसे बनेगा, तो इसी में से बन जाएगा। आप वीडियो को बिल्कुल कंप्लीट देखिएगा, बिल्कुल नए डिज़ाइन की ये फ्रॉक है, आपको देखकर बहुत ही अच्छी लगेगी और ये बनाना भी बहुत आसान है। दोनों साइड से बाजू को हमने आगे से सिल लेना है, जो हमने लेंथ लगाई थी आठ इंच बाजू की। एक सिलाई लगाने के बाद फिर हम इसको ऊपर से फोल्ड करेंगे। लीजिए, यहाँ पे हमने इसको सिल लिया है। अब हमने जो ऊपर का निशान है, यहाँ पे पहले क-, जो हमारा ये अंडर आर्म का निशान है, जो जहाँ पे हमने शोल्डर लगाया था, यहाँ पे हल्का सा कट लगा लेंगे। बिल्कुल जरा सा कट लगाना है कि यहाँ पे झोल ना आए बिल्कुल भी। ये लीजिए, यहाँ पे मैं बिल्कुल एक एक पॉइंट का कट लगाऊंगी और यहाँ पे अब इसके बाद हमने फोल्ड करना है इसको। ये जो हमने कट लगाया है, इसको लगाने का भी एक मकसद है कि हम इसको फोल्ड करेंगे। ये जो नीचे वाला हिस्सा है हमारा, इसको पहले हमने बिल्कुल बारीक फोल्ड दे देना है। बिल्कुल एक एक पॉइंट का, एक एक पैर का हम इसको फोल्ड कर लेंगे। ये फिनिशिंग देने के लिए किया जाता है फोल्ड। दोनों साइड हमने इसी तरह फोल्ड करना है। अंडर आर्म के नीचे से बिल्कुल एक एक पॉइंट का सिलते हुए अंत तक कंप्लीट कर लेंगे, जहाँ पे हमारा दूसरा कट है। एक साइड हमने फोल्ड इसको कर लिया है और दूसरी साइड भी हमने इसको फोल्ड कर लेना है। तो देखिए, इस तरह हमने दोनों साइड फोल्ड कर लिया है। अब बारी आती है ऊपर से फोल्ड करने की। ये जो हमने डेढ़ इंच का निशान ऊपर की तरफ लगाया था, इसको हम पहले फोल्ड करेंगे। हमने उतना फोल्ड करना है जितनी चौड़ी हमारी इलास्टिक है। जैसे मेरी इलास्टिक बिल्कुल पतली हम डाल रहे हैं इसके अंदर, तो मैं इसको बहुत ज़्यादा चौड़ा फोल्ड नहीं करूँगी, बस एक इंच का ही फोल्ड कर रही हूँ। तो इसके अंदर बिल्कुल पतली सी इलास्टिक डाल देंगे तो ये बहुत ही फिनिशिंग लेगा। चौड़ी इलास्टिक यहाँ पे नहीं डालनी है, यहाँ पे पतली इलास्टिक ही डालेंगे और इसको बिल्कुल किनारे पे सिलेंगे। और जैसे हम नेफा बनाते हैं सलवार में, उसी तरह सेम आपने इसको सिल लेना है। वीडियो को दोबारा बोल रही हूँ, ध्यान से देखिएगा, क्योंकि एक एक स्टेप को अगर आप फॉलो करोगे तो ये फ्रॉक बहुत ही इजीली बनकर रेडी हो जाएगी।
ये हम वो वाला हिस्सा फोल्ड कर रहे हैं जो हमने डेढ़ इंच का निशान लगाया था। इसको हमने पूरा एंड तक इसी तरह फोल्ड कर लेना है। जब हम इसे फोल्ड कर रहे हैं तो यहाँ पे एक से डेढ़ इंच खुला छोड़ेंगे तो उसके अंदर हमने इलास्टिक डालनी है। यहाँ पे हम गले के लिए इलास्टिक डालेंगे, ये हमारा ऊपर वाले हिस्से में आएगा। तो इलास्टिक भी देख लीजिए, आपने गले के हिसाब से ही डालनी है। तो यहाँ पे इसको नाप लेते हैं। इसकी जो लेंथ है इलास्टिक की वो हमने ली है तकरीबन 21 इंच के करीब। ये हमारे पास इलास्टिक है, इसको हमने इसके अंदर डालना है। जैसे 8 इंच ये गले का हो जाएगा, आठ आठ सोलह इंच गले का हो जाएगा और उसके बाद ढाई ढाई इंच हमारे ये शोल्डर हो जाएंगे। तो ये तकरीबन मैंने 21 इंच का ले लिया है। तो यहाँ पे अब हम इसको इसके अंदर डाल देते हैं जो हमने ऊपर फोल्ड किया है, जो हमने 1 इंच का कपड़ा ऊपर की तरफ फोल्ड किया था, जो हमने नाप के एक्स्ट्रा रखा था, उसको हम इसके अंदर डाल देते हैं। इलास्टिक लगाने के बाद हमने इसको सिल लेना है। दोनों हिस्से हम इस तरह पकड़ेंगे और इसको इस तरह रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगा लेंगे। आप अपनी सुई से भी कोई टांका लगा सकते हैं। इसको पक्का कर लीजिए कि ये बिल्कुल खुले ना। 2 से 3 बार इसको सिल लेते हैं। तो यहाँ पे इसमें जोड़ लग जाएगा इलास्टिक में। तो लीजिए, यहाँ पे मैंने काफ़ी बार इसके ऊपर सिल लिया है धागे को और ये इसमें जोड़ लग चुका है। अब हम इसको इलास्टिक को खींच लेंगे। इसको आपने इस तरह खींच लेना है और जब आप खींचोगे तो ये जो आप चुन्नट हैं आपके, ये बिल्कुल इक्वल हो जाएंगे। आप बराबर इसको खींच लीजिएगा। और यहाँ पे जो हमने हिस्सा छोड़ा था डेढ़ इंच का, एक, एक से डेढ़ इंच का मैंने खुला छोड़ा था, उसको हम इस तरह बंद कर लेते हैं। इसको भी हमने सिलाई लगाकर पहले कंप्लीट कर लेना है कि यहाँ पे इलास्टिक बिल्कुल दिखे ना और यहाँ से कपड़ा बिल्कुल फूले ना। तो लीजिए, यहाँ पे भी सिलाई हमने लगा ली है। अब हम गले को एक बार सेट कर लेते हैं। देखिए यहाँ पे ये चुन्नट बिल्कुल अच्छी तरह सेट आ गए हैं। अब बारी आती है कमर पे इलास्टिक लगाने की। जो हमने नीचे की तरफ 5 इंच का निशान लगाया था आर्म होल वाला, ये हमारा निशान है। आप दोनों साइड इसको पहले मार्क कर लीजिए, पिछली साइड में भी मार्क कर लीजिए और इस साइड तो हमने मार्क किया ही हुआ है। इसको हमने इस तरह दोनों साइड कर लेना है और यहाँ पे अब इलास्टिक लगानी है। इलास्टिक आपने कमर के हिसाब से लगानी है, जितनी आपकी कमर है उस हिसाब से हम इलास्टिक लगाएंगे। यहाँ पे सेंटर का निशान भी पहले लगा लेते हैं। गले में सेंटर का निशान लगाने के बाद अब यहाँ पे हम साइडों में दो-दो इंच का गैप देते हुए दोनों साइड एक मार्क कर लेते हैं। ये जो हमने मार्क किया है इसके ऊपर हम एक पट्टी लगाएंगे। जैसे छोटे बच्चों के गले गिरते हैं तो ये गिरने बिल्कुल गला हमारा गिरे ना, तो उसके लिए हमने एक पट्टी बनानी है। यहाँ पे हमने एक पट, दो पट्टियाँ ले ली हैं, दोनों हम बराबर लगाएंगे। तो यहाँ पे हमने इसकी जो चौड़ाई है तकरीबन 3 इंच की ले लेनी है। 3 इंच की आप इस तरह चौड़ी ले लीजिए और 5 इंच के करीब आप इसको लंबा ले लीजिए। अब इसको हम सिल लेते हैं। चौड़ाई में सिल लेना है इसको, बिल्कुल पतला नहीं सिलना है, इसको थोड़ा सा चौड़ा सिलेंगे। 1 इंच चौड़ाई रखते हुए हम इसको फोल्ड कर लेते हैं। इस तरह मैं इसको सिलाई लगा लूँगी और सीधा भी कर सकती हूँ, लेकिन यहाँ पे हम इसको ऐसे ही फोल्ड कर लेते हैं, जैसे हम थोड़ा थोड़ा साइडों से फोल्ड करते हैं और इसको इसके ऊपर से रखकर इस तरह सिल लेते हैं। आप दूसरे तरह भी कर लीजिए, एक सिलाई लगाइए और इसको सीधा कर लीजिए और प्रेस कर लीजिए, वो पट्टी भी रेडी हो जाती है। इसको मैं बिल्कुल इसी तरह सिंपल तरीके से बना रही हूँ। दोनों पट्टियों को हमने बराबर बना लेना है, इतनी चौड़ाई की ही, दोनों की चौड़ाई बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम इसको साइड में भी सिलाई लगा लेते हैं ताकि ये देखने में अच्छी लगे दोनों साइड से। तो लीजिए यहाँ पे सिलाई इसकी लग चुकी है और दूसरी पट्टी भी सेम ऐसे ही हम रेडी कर लेते हैं। तो लीजिए दोनों पट्टियाँ हमने इस तरह बना ली हैं। अब हम इसको गले में अटैच करेंगे। जहाँ पे हमने दो इंच का निशान लगाया था उसको हम यहाँ से जोड़ना शुरू करेंगे और दूसरी तरफ इसी तरह उल्टी तरफ रख के सिलाई लगा देंगे। अभी हम इस मार्क के हिसाब से दोनों साइड पट्टियों को जोड़ लेते हैं। पट्टी को जब हमने जोड़ना है तो सिलाइयों को आप डबल ज़रूर कर लीजिएगा, निशान को बिल्कुल आपने नाप कर ही लगाना है, नहीं तो पट्टियाँ आपकी इधर उधर हो सकती हैं। तो दोनों तरफ हम इसको उल्टा रखेंगे और इस तरह अंदर की तरफ रखते हुए सिल लेंगे। निशान आप दोनों तरफ बराबर लगा लीजिएगा। यहाँ पे पट्टियाँ लगाने के बाद अब हमने ये जो निशान लगाया था नीचे कमर पे, जो हमारा आर्म होल का निशान था, वहाँ पे हम इलास्टिक लगाएंगे। मैंने यहाँ पे दो इलास्टिक ली हैं क्योंकि दो पल्ले हैं तो दो इलास्टिक के पीस लिए हैं। यहाँ पे कमर के हिसाब से इलास्टिक लगा लीजिए, जितनी आपकी कमर है उससे एक से डेढ़ इंच कम लगा लीजिए। जितनी भी आपकी कमर है एक से डेढ़ इंच लगा, टाइट लगाएंगे तो थोड़ी फिटिंग आती है, अच्छा लगता है। इस तरह हम सिलेंगे इसको और इलास्टिक को थोड़ा सा खींच लेंगे, हल्का सा इलास्टिक को खींचेंगे और कपड़े में यहाँ पे गैदरिंग अपने आप आ जाएगी, तो वो बहुत ही प्रिटी लगती है डिज़ाइन में। तो यहाँ पे इसको रखेंगे, रखकर हम इसको खींच लेते हैं। जितना भी स्ट्रेच करना है वो अपने आप ऑटोमेटिक हो जाएगा। और कपड़े को इस तरह सेट कर लेते हैं, लाइन के ऊपर इलास्टिक को रखते हैं और इसको खींचकर थोड़ा सा लगा देते हैं, तो उससे हमारे ये चुन्नट अपने आप ही डल जाएंगे। और दोनों साइड आपने ऐसे ही इसको अटैच कर लेना है। अब लीजिए दोनों साइड हमने इलास्टिक लगा दी है। अब हम यहाँ पे आर्म होल पे सिलाई लगाएंगे। ये देखिए जहाँ पे हमने सिलाई लगाई थी हल्का सा कट दिया था, तो मैंने बताया था कि ये आपको समझ में आएगा देखने के बाद। तो यहाँ पे ये हमारा आर्म होल बन गया है। अब हम ये हमारी बाजू का घेरा बन गया है। अब हम इसको हल्का सा घुमाव देते हुए इसको फिटिंग की सिलाई बिल्कुल एक एक पॉइंट कपड़ा लेते हुए लगा देते हैं। दोनों साइड हमने कपड़ा लगा लेना है और नीचे से इसको बाद में फोल्ड कर देना है। उसके बाद ये फ्रॉक हमारी रेडी है। तो मैं इसको साइडों से सिलाई लगाकर और नीचे से फोल्ड करके आपको दिखाती हूँ।
फोल्ड हमने इसको कर लिया है और यहाँ पे इसको सीधा कर लेते हैं और यहाँ पे हल्का सा कट लगाएंगे और ये जो हमारा अंडर आर्म के नीचे का हिस्सा है वो भी बिल्कुल फिनिश हो जाएगा। तो लीजिए फ्रॉक हमारी बनकर रेडी हो गई है। मैंने इसको हल्का सा प्रेस भी कर दिया है और बहुत ही प्रिटी ये फ्रॉक बनकर तैयार हुई है। आपको देखते ही ये पसंद जरूर आएगी और बिल्कुल थोड़े से कपड़े से बन जाती है। तो आप भी इसी तरह घर में छोटे से पीस से एक फ्रॉक बनाकर रेडी कर सकते हैं और बिल्कुल भी आपको दिक्कत नहीं आएगी। वीडियो को पूरा देखिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।